हर समय थका हुआ महसूस करना अच्छा संकेत नहीं होता है। ऐसा शरीर की फंक्शनिंग के लिए ज़रूरी विटामिन की कमी के कारण हो सकता है। पोषक तत्वों की कमी होने से ऊर्जा के स्तर और समग्र स्वास्थ्य पर नकारात्मक प्रभाव पड़ सकता है। इसके अलावा पोषक तत्वों की कमी आपके स्वास्थ्य को लंबे समय तक नुकसान पहुंचा सकती है। ऐसे में आइए आज जानते हैं उन विटामिन्स के बारे में जो आपकी सुस्ती और लो एनर्जी का कारण बनती है। आयरन की कमी। आयरन की कमी से होने वाले एनीमिया से हर वक्त थकान महसूस हो सकती है। इसे दूर करने के लिए आयरन युक्त खाद्य पदार्थ जैसे रेडीमेड बीन्स, दाल, पालक और फोर्टिफाइड अनाज का सेवन करें। विटामिन सी आयरन के अवशोषण में मदद करता है, इसीलिए आयरन युक्त खाद्य पदार्थों को, खट्टे फलों को खाएं। vitamin b12 की कमी। vitamin b12 के कम स्तर से थकान और कमजोरी हो सकती है। मांस, मछली, अंडे और डेयरी उत्पादों जैसे पशु आधारित खाद्य पदार्थों का सेवन करके इस कमी को दूर करें। विटामिन डी। इस विटामिन की कमी से थकान और मांसपेशियों में कमजोरी आ सकती है। पर्याप्त मात्रा में विटामिन डी के लिए धूप में समय बिताएं और वसायुक्त मछलियां खाएं। फोर्टिफाइड डेयरी या प्लांट बेस्ड दूध का सेवन करें। मैग्नीशियम की कमी। मैग्नीशियम का कम स्तर थकान में योगदान कर सकता है। हरे पत्तेदार साग, मेवे, बीज, साबुत अनाज और फलियां जैसे खाद्य पदार्थों का सेवन करके इस कमी को दूर करें। आयोडीन की कमी। आयोडीन की कमी से थकान और सुस्ती हो सकती है। इस कमी को दूर करने के लिए आयोडीन युक्त नमक, समुद्री भोजन, समुद्री शैवाल और डेयरी उत्पादों का सेवन करें। पोटेशियम की कमी। पोटेशियम का कम स्तर थकान और मांसपेशियों की कमजोरी का कारण बन सकता है। इस कमी को दूर करने के लिए अपने आहार में केले, संतरे, एवोकाडो, शकरकंद और पालक जैसे पोटेशियम युक्त खाद्य पदार्थों को शामिल करें। विटामिन सी की कमी। विटामिन सी की कमी से थकान और कमजोरी हो सकती है। विटामिन सी के स्तर को बढ़ाने के लिए अपने आहार में खट्टे फल, स्ट्रॉबेरी, कीवी, शिमला मिर्च और पत्तेदार साग शामिल करें। जानकारी अच्छी लगी हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।